हेलो दोस्तों, Mobile Tricks Support चैनल पर आप सब लोगों को फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको दिखाने जा रहा हूँ आप अपने Aadhaar card को online कैसे download कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों अगर आपने एक नई Aadhaar card के लिए अप्लाई किया है और आपका अप्लाई करने का दो से तीन दिन हो गया तो आप बहुत ही आसानी से अपने Aadhaar card को online ही download कर सकते हैं। या तो आपका एक Aadhaar card था लेकिन ये कहीं पर खो चुका है या तो टूट चुका है, तो इस सिचुएशन में भी आप अपने Aadhaar card को online ही download कर सकते हैं। तो जैसे कि दोस्तों Aadhaar card को online download करने का पहला वाला जो प्रोसेस था, ये प्रोसेस कुछ टाइम वर्क कर रही है, फिर कुछ टाइम वर्क नहीं कर रही, ठीक है। बहुत व्यूअर्स ने मुझे कमेंट किया है कि जब भी विजिट कर रही है वो वेबसाइट पर तो ये ऑटोमेटिकली बैक हो जा रहा है, ठीक है। और बहुत व्यूअर्स लोगों को Aadhaar card को download करने में बहुत सारा दिक्कत आ रहा है। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर मैं एक न्यू प्रोसेस बताने वाला हूँ। इस प्रोसेस के जरिए आप 100% अब अपने Aadhaar card को online ही download कर पाएंगे। तो दोस्तों ये कौन सा न्यू प्रोसेस है और कैसे आप अपने Aadhaar card को online ही download कर सकते हैं, ये जानने के लिए मेरे साथ बने रहिए और वीडियो को प्लीज़ एंड तक का देखते रहिएगा। तो दोस्तों Aadhaar card को online download करने के लिए सबसे पहले आप अपने फ़ोन का प्ले स्टोर पर जाएंगे और प्ले स्टोर पर जाने के बाद में दोस्तों आपको सर्च बार में टाइप करना है एम आधार और यहाँ से आपको सर्च कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा M Aadhar App. तो इस ऐप को सबसे पहले अपनी फ़ोन पर इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। जैसे कि दोस्तों इस ऐप को मैं पहले से इंस्टॉल करके रखा हूँ तो मैं यहाँ से ओपन कर लेता हूँ और इस ऐप का लिंक दोस्तों आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। जैसे आप इस ऐप को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ परमिशन मांगेगा, तो यहाँ पर आप अलाउ पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर जितना परमिशन मांगेगा सभी परमिशन को आपको यहाँ पर अलाउ करना है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर आप स्किप पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा आई कॉन्सेंट, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर लैंग्वेज इंग्लिश पर सिलेक्ट होगा, आपको यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो भी मोबाइल नंबर है उसी मोबाइल नंबर को आप यहाँ पर डालेंगे और यहाँ पर आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको ये मैसेज देखने को मिल सकता है। अगर आपको ये मैसेज देखने को मिलता है तो यहाँ पर आपको ट्राई करना है, ठीक है। यहाँ पर आपको दो से तीन बार ट्राई करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ये पेज आ चुका है। तो यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। इस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है और यहाँ पर आपको सबमिट पर क्लिक करना है। और उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलेगा डाउनलोड आधार, आपको इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पर दोस्तों आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, जैसे कि रेगुलर आधार और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा मास्केट आधार, ठीक है। तो यहाँ पर आपको रेगुलर आधार पर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलेगा आधार नंबर, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा वर्चुअल आईडी और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा enrollment id, ठीक है। तो अगर आपने एक नई Aadhaar card के लिए अप्लाई किया है तो यहाँ पर आपके पास होगा enrollment id, लेकिन अगर आपका पहले से एक Aadhaar card बना हुआ है तो यहाँ पर अगर आप चाहे तो अपने Aadhaar card नंबर को भी डालकर यहाँ से आप अपने Aadhaar card को download कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं जिस Aadhaar card को download करने वाला हूँ ये नई अप्लाई किया हुआ Aadhaar card है, तो यहाँ पर मैं enrollment id को सिलेक्ट कर लेता हूँ।
उसके बाद में यहाँ पर आपने जिस टाइम अप्लाई किया था उस टाइम आपको एक रिसीव मिला होगा, उसी रिसीव पर आपको enrollment id मिलेगा, ठीक है। तो उस enrollment id को आप यहाँ पर डालेंगे और यहाँ पर आप जिस डेट पर अप्लाई किया था उसी डेट को यहाँ पर आप कैलेंडर के आइकन पर क्लिक करके उस डेट को आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। और उसके बाद में आपने जिस टाइम पर अप्लाई किया था उसी टाइम को आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। जैसे कि यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर सबसे पहले आप आवर्स को सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद में यहाँ पर आप मिनट्स को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आप सेकंड्स को सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों आपको एक कोड देखने को मिलेगा, इस कोड को आपको यहाँ पर डालना है और यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, इस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है और यहाँ पर आपको वेरीफाई पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मेरा जो Aadhaar card है ये आ चुका है। उसके बाद में यहाँ पर मैं ओपन पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर मेरा जो Aadhaar card है ये ओपन हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर मैं इस पीडीएफ को ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक पासवर्ड मांगेगा, तो पासवर्ड में आपका जो भी नाम है उसी नाम का पहले का जो चार वर्ड है उसी वर्ड को आपको यहाँ पर डालना है और उसके बाद में आपका जो डेट ऑफ बर्थ है उसी डेट ऑफ बर्थ का सिर्फ ईयर डालना है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख पा रही इसी तरह का आपको यहाँ पर पासवर्ड डालना है। यहाँ पर आपको बीच में कोई भी स्पेस नहीं देना है, आपको एक ही लाइन पर लिखना है और यहाँ पर आपको कैपिटल में लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं पासवर्ड डालकर यहाँ पर मैं ओपन पर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे यहाँ पर मेरा जो Aadhaar card है ये ओपन हो चुका है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको डाउनलोड पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे यहाँ पर मेरा जो Aadhaar card है ये डाउनलोड हो चुका है, ठीक है। तो दोस्तों इसी तरह आप बहुत ही आसानी से आपका जो Aadhaar card है उसी Aadhaar card को आप online ही डाउनलोड कर सकते हैं।